हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? GK 2020 YouTube channel में आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम हिस्ट्री के एक महत्वपूर्ण टॉपिक की बात करने जा रहे हैं। टॉपिक का नाम है भारत के महत्वपूर्ण किले। जी हाँ, हमारे भारत देश के कुछ महत्वपूर्ण फोर्ट की बात इस वीडियो में मैं करने वाला हूं। और यह फोर्ट का निर्माण कब किया गया, किसने करवाया, यह किला किस राज्य में, किस शहर में अवस्थित है, ऐसे सभी महत्वपूर्ण फैक्ट आपको जानने को मिलेंगे। तो वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिए। लास्ट में कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि यह वीडियो आपको कैसा लगा। और आप चाहे कोई भी एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं, लेकिन आपके सिलेबस में यदि इंडियन हिस्ट्री है तो हमारे इस वीडियो से निश्चित तौर ही मदद मिलेगी। ओके, चलिए बिना वक्त गंवाए स्टार्ट करें। आज का हमारा टॉपिक है भारत के दुर्ग व महल। लेकिन इस वीडियो में हम सिर्फ किलों की ही बात करने वाले हैं, महलों से जुड़ा हुआ एक अलग से वीडियो मैं आपको प्रोवाइड करूंगा। ओके, तो सबसे पहले तो यहां किले का नाम है, यह किला किस स्थान पर अवस्थित है और इस किले का निर्माण किसने कराया था। सबसे पहले देख लो, हमारा भारत देश का जहां से हमारे प्रधानमंत्री राष्ट्रीय त्योहार पर हमारा झंडा लहराते हैं, यह है दिल्ली का लाल किला। तो लाल किला एक आगरा में भी है, एक दिल्ली में भी है। तो दिल्ली के लाल किले का निर्माण किसने करवाया था? शाहजहां ने। और साथ साथ दोस्तों, यहां किले से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण बातें भी मैं आपके सामने रखने वाला हूं। जो भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन निकल सकते हैं उनको भी हमने इस वीडियो में शामिल किया है, तो प्लीज लास्ट तक बने रहिए। ओके, भारत के सम्मान का प्रतीक और जंग ए आजादी का गवाह रहा दिल्ली का लाल किला 17वीं शताब्दी में मुगल शासक शाहजहां ने बनवाया था। दो बात याद रखनी है, एक तो दिल्ली के लाल किले का निर्माण 17वीं शताब्दी में हुआ, निर्माण कार्य शुरू हुआ 1638 में, और यह दिल्ली के लाल किले को बनाने में 10 साल लगे। 1948 में यह पूर्ण हुआ। और यह किला किसने बनवाया? मुगल शासक शाहजहां ने। आगरा से दिल्ली को अपनी राजधानी बनाने के लिए शाहजहां ने एक पुराने किले की जगह पर 1638 में लाल किले का निर्माण शुरू करवाया, जो 10 साल बाद यानी कि 1648 में पूर्ण हुआ। याद रखना कि पहले मुगल शासकों की राजधानी थी आगरा, लेकिन शाहजहां ने अपनी राजधानी आगरा से स्थानांतरित करने को सोचा। दिल्ली अपनी राजधानी स्थापित करने के लिए एक विचार आया और उन्होंने एक लाल किले का निर्माण करवाया, जो आगरा के ताजमहल से एक विचार लिया गया है। यानी कि आगरा के जो ताजमहल का निर्माण जिसने किया है, तो ताजमहल के वास्तुकार ने ही दिल्ली के लाल किले का निर्माण किया है। तो नाम क्या है आगे मैं आपको बताने वाला हूं, लेकिन आपको नाम याद है तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना।
आगरा से दिल्ली को अपनी राजधानी बनाने के लिए शाहजहां ने एक पुराने किले की जगह पर 1638 में लाल किले का निर्माण शुरू करवाया था, जो 10 साल बाद यानी कि 1648 में पूर्ण हुआ। लाल किले के दो प्रवेश द्वार है। इमेज आप देख सकते हैं, इनमें से एक प्रवेश द्वार लाहौर गेट कहलाता है और दूसरा प्रवेश द्वार दिल्ली गेट कहलाता है। यानी कि दिल्ली के लाल किले के दो प्रवेश द्वार है, लाहौर गेट और दिल्ली गेट। चलिए अब इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। बहुत बढ़िया सा क्वेश्चन है और क्लास वन टू की एग्जामिनेशन में इसी पैटर्न के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ओके, पढ़ो। दिल्ली के लाल किले के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तीन सेंटेंस दिए हैं और कौन सा कथन सही है वो आपको गेस करना है। तो सबसे पहला, 1648 में लाल किले का निर्माण शुरू करवाया था, यह कथन सही है? गलत है, क्योंकि 1648 में लाल किले का निर्माण शुरू नहीं हुआ था बल्कि पूर्ण हुआ था। तो पहला सेंटेंस गलत। इसके दो प्रवेश द्वार है, दिल्ली के लाल किले के दो प्रवेश द्वार है, लाहौर गेट और दिल्ली गेट। तो यह कथन सही। लाल किला मुगल शासक जहांगीर ने बनवाया था, यह कथन भी गलत। क्यों, किसने बनवाया था? शाहजहां ने। तो यहां हमें पूछा गया है कौन सा कथन सही है, केवल दो नंबर का, तो सही आंसर बनता है ऑप्शन सी। मजा आया तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। लाल किले की आधारशिला 29 अप्रैल 1638 को रखी गई थी, तारीख भी यहां सामने रखी है। 29 अप्रैल 1638 को इस किले की आधारशिला रखी गई। इस विशाल किला, इस विशाल लाल किला की लाल बालुआ पत्थर की दीवारें जमीन से 33 मीटर ऊंची है। एक तो दिल्ली का लाल किला लाल बलुआ पत्थर से बना है और दीवारें कितनी ऊंची है? 33 मीटर। किला वास्तव में आगरा के लाल किले से प्रेरित है, जिसे शाहजहां के दादा अकबर ने बनवाया था। आगरा में भी एक लाल किला है और आगरा के लाल किले का निर्माण किसने करवाया था? शाहजहां के दादा अकबर ने। तो शाहजहां के पिता का नाम क्या है? नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। ओके, लाल किला 1648 में पांचवें मुगल सम्राट शाहजहां द्वारा बनवाया गया था, जब उन्होंने अपनी राजधानी को आगरा से दिल्ली स्थानांतरित करने का फैसला किया। और दिल्ली का लाल किला, दोस्तों उनके बारे में आगे मैं आपको दो से तीन क्वेश्चन पूछने वाला हूं, लेकिन इमेज में आप देख सकते हैं ये रहा मुगल शासक, नाम है शाहजहां, जिन्होंने यह दिल्ली का लाल किला बनवाया था। और मुगल सम्राट शाहजहां ने आगरा में स्थित ताजमहल को भव्य रूप देने वाले डिजाइनर और मुगल काल के प्रसिद्ध वास्तुकार कौन? उस्ताद अहमद लाहौरी। इमेज में आप देख सकते हैं जिसने ताजमहल की भी डिजाइन तैयार की है, मतलब ताजमहल के वास्तुकार है, वही दिल्ली के लाल किले के वास्तुकार है। नाम है उस्ताद अहमद लाहौरी। जैसा नाम वैसे गुण। उस्ताद है, आर्किटेक्चर है, बांधकाम के मामले में वो हमारे भारत देश के एक सर्वोच्च स्थापत्यकार है, यानी कि वास्तुकार है। नाम है उस्ताद अहमद लाहौरी। इसे किले की शाही डिजाइन बनाने के लिए चुना था। क्लियर? चलिए अब इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। लाल किला किसने बनवाया था? लाल किला किसने बनवाया था? लाल किला बनवाया था शाहजहां ने। लेकिन लाल किले के डिजाइनर कौन थे? लाल किले के डिजाइनर कौन थे? उस्ताद अहमद लाहौरी। और आगरा का लाल किला किसने बनवाया था? अकबर ने। किसने? शाहजहां के दादा अकबर ने। लाल किले में कितने गेट हैं? लाल किले में दो गेट है। नाम भी मैंने आपको बता दिए, लाहौर गेट और दिल्ली गेट। लाल किले का वास्तुकार, लाल किले के वास्तुकार कौन थे? तो मैंने बातों बातों में आपको आंसर बता दिया, उस्ताद अहमद लाहौरी दिल्ली के लाल किले के वास्तुकार। आगे बात करते हैं मेहरानगढ़ किले की। मेहरानगढ़ किला किस राज्य के किस शहर में स्थित है? राजस्थान के जोधपुर में। और इस किले का निर्माण किसने करवाया था? राव जोधा ने। इमेज में आप देख सकते हैं, यह है मेहरानगढ़ का किला। किस शहर में स्थित है? जोधपुर में। और मेहरानगढ़ किले का निर्माण किसने करवाया? राव जोधा ने। मेहरानगढ़ किला, जिसको मेहरान किले के रूप में भी जाना जाता है, इस किले को चौदह में राव जोधा द्वारा जोधपुर में बनवाया गया था। यह सेंटेंस हमारे लिए महत्वपूर्ण है हिस्ट्री के लिहाज से कि यह मेहरानगढ़ किले का निर्माण कब और किसने करवाया था। तो चौदह में राव जोधा द्वारा जोधपुर में बनवाया गया एक किला। यह किला देश के सबसे बड़े किलों में से एक है और 410 फीट ऊंची पहाड़ी की चोटी पर यह किला स्थित है। दोस्तों, एक पहाड़ी है जिसकी ऊंचाई है 410 फीट, तो यह किला बनाया गया है एक पहाड़ी पर। इमेज में आप देख सकते हैं किले को। मेहरानगढ़ किला विशाल दीवारों द्वारा संरक्षित है। दोस्तों, चारों तरफ विशाल दीवारों से इस किले को संरक्षित किया गया है और इस किले का प्रवेश द्वार एक पहाड़ी के ऊपर है जो बेहद शाही है। किले में सात द्वार है जिनमें victory gate, Fateh gate, Bhairav gate, डेढ़ Kamagra gate, Fateh gate, Marti gate और लोहा गेट। दोस्तों, इसी तरह सात नाम से सात प्रवेश द्वार रखे गए हैं। जैसा दिल्ली के गेट में, आ, दिल्ली के लाल किले में कितने प्रवेश द्वार थे? दो। लेकिन यह मेहरानगढ़ किले में कितने प्रवेश द्वार रखे गए हैं? सात। चलिए आंसर बताइए, मेहरानगढ़ किले की नींव किसने रखी थी?
मेहरानगढ़ किले की नींव रखी थी राव जोधा ने। बिल्कुल सही आंसर आपका। जोधपुर शासक राव जोधा ने 12 मई चौदह को इस किले की नींव डाली और महाराजा जसवंत सिंह जसवंत सिंह का शासनकाल है 1638 से 78 तक। तो महाराजा जसवंत सिंह ने इसे पूरा किया। इस किले में बने महलों में से उल्लेखनीय है मोती महल, फूल महल, शीश महल, सिले खाना, दौलत खाना आदि। दोस्तों, किले में भी बहुत सारे भवन बनाए जाते हैं, महल बनाए जाते हैं। तो यह मेहरानगढ़ किले में कौन कौन से महल है? मोती महल, फूल महल, शीश महल, सिले खाना, दौलत खाना। और याद रखना, इस किले का निर्माण यानी कि शुरुआत करवाई थी राव जोधा ने, बल्कि इस किले में बहुत सारे बांधकाम भी करवाए थे महाराजा जसवंत सिंह ने। और मेहरानगढ़ किला की दीवारें 10 किलोमीटर तक फैली है। कितनी? यह मेहरागढ़ मेहरानगढ़ किले की दीवारें 10 किलोमीटर तक फैली हुई है। आंसर बताइए, मेहरानगढ़ किला किस राज्य में स्थित है? सिंपल सा क्वेश्चन। जोधपुर। जोधपुर किस राज्य का एक शहर है? राजस्थान का। तो सही आंसर बनेगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन से किले में Fateh gate, Bhairav gate, dead Kamagra gate जैसे सात द्वार है? तो हमने जिस किले की बात की, मेहरानगढ़ किले के सात प्रवेश द्वार है। सही आंसर है ऑप्शन सी। और एक किंवदंती के अनुसार चिरिया नाथ जी नामक एक सन्यासी पहाड़ी पर ध्यान करते थे। यहाँ दोस्तों एक किंवदंती है, एक प्राचीन काल की हिस्ट्री है, स्टोरी है। माना जाता है कि चिरिया नाथ जी नामक एक सन्यासी इस पहाड़ी पर ध्यान करते थे, जहां राव जोधा ने किले का निर्माण करने का फैसला किया और साधु को साइड से हटा दिया। जो जगह थी वहां से साधु को हटा दिया गया। इससे व्यथित होकर नाथ जी ने राव के परिवार को यह श्राप दिया कि उनके किले में पानी की कमी हो जाएगी, हमेशा के लिए आपके किले में पानी की किल्लत रहेगी। ऐसा श्राप चिरिया नाथ जी नामक एक सन्यासी ने दिया था। आगे बात करते हैं रणथंभौर किले की। रणथंभौर किला राजस्थान के सवाई माधोपुर जिले में अवस्थित है और यह रणथंभौर किला इमेज में आप देख सकते हैं किसने बनवाया था? चौहान वंश के शासकों ने रणथंभौर किले का निर्माण करवाया था। दोस्तों किले को दुर्ग भी कहा जाता है, यानी कि एक सिमिलर वर्ड से दुर्ग कहो या किला कहो, दोनों एक ही बरोबर। तो इस दुर्ग का निर्माण राजा सज्जन वीर सिंह नागिल ने करवाया था और उसके बाद से उनके कई उत्तराधिकारियों ने रणथंभौर किले के निर्माण की दिशा में योगदान दिया। दोस्तों, रणथंभौर का किला किसने बनवाया था? तो सही आंसर है राजा सज्जन वीर सिंह नागिल ने इस रणथंभौर किले का निर्माण कार्य शुरू करवाया। बाद में चौहान वंश के अनेक उत्तराधिकारी आए, उन्होंने यह रणथंभौर किले के निर्माण को आगे बढ़ाया। अबुल फजल ने इसके बारे में कहा है कि अन्य सब दुर्ग नंगे हैं या बख्तरबंद है। रणथंभौर किले के बारे में दोस्तों अबुल फजल अबुल फजल ने क्या कहा है कि यह रणथंभौर का जो किला है, अन्य सब दुर्ग नंगे हैं, लेकिन यह किला रणथंभौर किला एक बख्तर बंद है। राव हम्मीर देव चौहान की भूमिका इस किले के निर्माण में प्रमुख मानी जाती है। दोस्तों, यह रणथंभौर किले का निर्माण चौहान वंश के शासकों ने करवाया है, कोई एक व्यक्ति का योगदान नहीं है। शुरू करवाया है राजा सज्जन वीर सिंह नागिल ने, लेकिन बाद में अनेक उत्तराधिकारियों ने इसके निर्माण में अपना योगदान दिया है। इनमें से एक है राव हम्मीर देव चौहान। इस किले के निर्माण में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। आंसर बताइए, रणथंभौर दुर्ग का निर्माण किसने करवाया था? इमेज में आप देख सकते हैं। रणथंभौर दुर्ग का निर्माण किसने शुरू करवाया था? ऐसा क्वेश्चन यहां होना चाहिए। तो यह रणथंभौर किले का निर्माण राजा सज्जन वीर सिंह नागिल ने करवाया था, शुरू करवाया था। एक और क्वेश्चन, अन्य सब दुर्ग नंगे हैं या बख्तरबंद है, यह कथन निम्न में से किस किले से संबंधित है? दोस्तों, एक मुगल कवि थे जिसका नाम है अबुल फजल। अबुल फजल की है आईने अकबरी नामक एक कृति। तो अबुल फजल ने कहा अन्य सब दुर्ग नंगे हैं, यह किला बख्तरबंद है। तो किस किले के बारे में कहा था? रणथंभौर किले के बारे में कहा था। सही आंसर है ऑप्शन ए। और यह आकर्षक किला रणथंभौर नेशनल पार्क के जंगलों के बीच स्थित है। क्या रणथंभौर नेशनल पार्क एक जंगल है, जंगलों के बीच में यह किला बनाया गया है, जहां पर नेशनल पार्क से किले का दृश्य और किले से पार्क का दृश्य दोनों ही देखने लायक है। रणथंभौर किले को यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया है, क्योंकि यह राज्य का एक खास पहाड़ी किला है। और यहाँ जब यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट की बात आई तो हमारी GK 2020 चैनल पर भारत की सभी वर्ल्ड हेरिटेज साइट की बात की है और तकरीबन 4 से 5 वीडियो प्रोवाइड किए हैं, वो भी आप देख लीजिएगा। रणथंभौर नेशनल पार्क के घने जंगल कभी राजघराने का शिकारगाह थे। क्या यह रणथंभौर नेशनल पार्क के घने जंगल कभी राजघराने का शिकारगाह थे? रणथंभौर किला बड़ी-बड़ी दीवारों से घिरा हुआ है, जिसमें पत्थर के मजबूत मार्ग और सीढ़ियां है जो किले में ऊपर की तरफ लेकर जाती है। इमेज में आप देख सकते हैं।
आगे बात करते हैं राजस्थान के एक और किले का नाम आया है कुंभलगढ़ किला, जो राजस्थान के राजसमंद में अवस्थित है। और यह कुंभलगढ़ किले का निर्माण किसने करवाया था? राणा कुंभा ने। कुंभा से बना है कुंभलगढ़, क्लियर? कुंभा से बना है कुंभलगढ़। तो कुंभलगढ़ किले का निर्माण किसने करवाया? राणा कुंभा ने। कुंभलगढ़ दुर्ग का निर्माण महाराणा कुंभा ने अपनी महारानी के लिए करवाया था। दोस्तों, शाहजहां ने अपनी पत्नी मुमताज की याद में ताजमहल बनाया, ठीक उसी तरह महाराणा कुंभा ने कुंभलगढ़ नामक दुर्ग का निर्माण अपनी महारानी के लिए करवाया था। इस दुर्ग में करीब 360 हिंदू एवं जैन मंदिर बने हुए हैं। कुंभलगढ़ दुर्ग का निर्माण दोस्तों किसने? तो राणा कुंभा। राणा कुंभा को दोस्तों क्या महाराणा कुंभा भी कहा जाता है। तो राणा कुंभा ने कुंभलगढ़ दुर्ग का निर्माण करवाया कब? 13 मई चौदह सौ उनसठ को। किस राज्य में है? राजस्थान राज्य में। कुंभलगढ़ दुर्ग किस किले में है? राजसमंद जिले में। किस किले में नहीं बल्कि किस जिले में है। और कुंभलगढ़ दुर्ग का निर्माण यानी कि संस्थापक किसको कहा जाता है? महाराणा कुंभकर्ण को, लेकिन लोग उसे महाराणा कुंभा के नाम से जानते थे। और यह कुंभलगढ़ दुर्ग की ऊंचाई कितनी है? 3568 फीट ऊंची चोटी है यह कुंभलगढ़ किले की। किले की दीवारें 36 किलोमीटर लंबी और 21 फीट चौड़ी है। कितनी? 36 किलोमीटर लंबी इस किले की दीवारें हैं और चौड़ी है 21 फीट। दोस्तों आपका कोई घर है, घर की दीवारें तकरीबन 12 या 16, ज्यादातर 18 इंच की दीवारें होती है, लेकिन यह चौड़ाई कितनी है? किले की चौड़ाई है 21 फीट और किले की दीवार की लंबाई है 36 किलोमीटर। तो यह सारे फैक्ट याद रख लो। कुंभलगढ़ दुर्ग का निर्माण राणा कुंभा ने 13 मई चौदह सौ उनसठ को राजस्थान राज्य के राजसमंद जिले में इस किले का निर्माण हुआ। संस्थापक है महाराणा कुंभकर्ण, जिसे महाराणा कुंभा कहा जाता है। ऊंचाई है 3568 फीट, यह किले की सबसे ऊंची चोटी। किले की दीवार है 36 किलोमीटर लंबी और 21 फीट चौड़ी। चलिए आंसर बताइए, कुंभलगढ़ दुर्ग का निर्माण किसने करवाया था? कुंभलगढ़ दुर्ग का निर्माण किसने करवाया था? महाराणा कुंभा ने। कुंभलगढ़ किले को अजयगढ़ कहा जाता है क्योंकि इस किले पर विजय प्राप्त करना दुष्कर कार्य था। दोस्तों कुंभलगढ़ किले को अजयगढ़ कहा जाता है क्योंकि इस किले पर विजय प्राप्त करना दुष्कर कार्य था, मुश्किल था।
इसके चारों ओर एक बड़ी दीवार बनी हुई है जो चीन की दीवार के बाद विश्व की दूसरी सबसे बड़ी दीवार है। दोस्तों, चीन की दीवार विश्व की सबसे लंबी और बड़ी दीवार है। उनके बाद दूसरे नंबर की विश्व की सबसे लंबी और ऊंची दीवार है हमारे भारत देश के यह कुंभलगढ़ किले की। तो यहां से एक क्वेश्चन बन सकता है कि निम्न में से किस किले की दीवार चीन की दीवार के बाद विश्व की दूसरी सबसे बड़ी दीवार है? मैंने आपको लंबाई और चौड़ाई दोनों बता दी। लंबाई है तकरीबन 36 किलोमीटर और चौड़ाई है 21 फीट। और यह किला है कुंभलगढ़ किला। कुंभलगढ़ किले की लंबाई 36 किलोमीटर, चौड़ाई 21 फीट। आगे बात करते हैं राजस्थान के आमेर किले की, जो राजस्थान के जयपुर शहर में अवस्थित है और राजा मानसिंह प्रथम ने यह आमेर के किले का निर्माण करवाया था। आमेर का किला राजस्थान की राजधानी जयपुर में स्थित है। यह किला अरावली पर्वतमाला की एक पहाड़ी पर स्थित है। इमेज आप देख सकते हैं, आमेर का किला अरावली पर्वतमाला की एक पहाड़ी पर स्थित है। इसका निर्माण का श्रेय राजा मानसिंह प्रथम को जाता है और अरावली पर्वतमाला की अरावली पर्वतमाला की एक पहाड़ी है और हमारे भारत देश की कुछ महत्वपूर्ण पर्वत श्रृंखलाओं से जुड़े हुए मैंने 2 से 3 वीडियो आपको प्रोवाइड किए हैं, वो भी देख लीजिएगा। प्राचीन काल में आमेर को अंबावती, अमरपुरा तथा अमरगढ़ के नाम से जाना जाता था। दोस्तों, आमेर के प्राचीन नाम क्या क्या है? अंबावती, अमरपुरा, अमरगढ़। और आमेर दुर्ग को कछवाहा राजा मानसिंह ने बनाया था। जयसिंह प्रथम ने इसका विस्तार किया था। याद रखना कि आमेर दुर्ग को किसने बनवाया था, शुरुआत करवाई राजा मानसिंह ने और जयसिंह प्रथम ने इसका विस्तार किया। अगले 150 वर्षों में कछवाहा राजपूत राजाओं द्वारा आमेर दुर्ग में बहुत से सुधार एवं प्रसार किए गए और अंततः सवाई जयसिंह द्वितीय के शासनकाल में 1727 में इन्होंने अपनी राजधानी नवरचित जयपुर नगर में स्थानांतरित कर ली। दोस्तों, आमेर का किला सबसे पहले एक राजधानी के रूप में था, लेकिन बाद में एक नवरचित शहर बसाया गया जयपुर। जयपुर किसने बसाया है? सवाई जयसिंह द्वितीय ने। तो उनके शासनकाल में यह जयपुर पिंक सिटी राजस्थान की इस राजाओं की राजधानी बनी। चलिए आंसर बताइए। आमेर का किला के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। आमेर के किले के संदर्भ में तीन कथन और कौन सा कथन सही वो गेस करें। चलो पढ़ो। आमेर दुर्ग को कछवाहा राजा मानसिंह ने बनाया था, यह कथन बिल्कुल सही। आमेर का किला राजस्थान की राजधानी जयपुर में स्थित है, तो यह कथन भी सही। और यह किला विंध्य पर्वतमाला की पहाड़ी पर स्थित है, यह कथन गलत, क्योंकि विंध्य पर्वतमाला की एक पहाड़ी पर नहीं बल्कि अरावली पर्वतमाला की एक पहाड़ी पर स्थित है, यह कथन गलत हो गया। और हमें पूछा गया है कौन सा कथन सही है, तो सही कथन है एक और दो। हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन ए। दोस्तों यहां दुर्ग से जुड़ा हुआ यह वीडियो आपको कैसा लगा? अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और आपके दोस्तों को फेसबुक, व्हाट्सएप या टेलीग्राम के जरिए इस वीडियो की लिंक शेयर करना मत भूलिएगा। और अभी तक आपने हमारी GK 2020 चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, पास में जो बेल बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिए, क्योंकि आने वाले हर एक वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। वीडियो खत्म करते हैं, कल मिलेंगे नए टॉपिक में। आपका दिन शुभ रहे, टेक केयर एंड जय हिंद।